नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। साल का पहला चंद्रग्रहण दिखाएगा अपना कमाल। छह राशियां होंगी मालामाल, तो छह राशियों का होगा बुरा हाल। दोस्तों, साल का पहला चंद्र ग्रहण 5 मई 2023 को लगने वाला है। इस दिन वैशाख मास की पूर्णिमा भी है। वैसे आप जानते ही होंगे कि चंद्र ग्रहण हमेशा पूर्णिमा पर और सूर्य ग्रहण अमावस्या के दिन ही लगता है। ये ग्रहण एक पूर्ण चंद्र ग्रहण होगा। भारतीय समय के अनुसार इस बार चंद्र ग्रहण लगने का समय रात आठ बजकर पैंतालीस मिनट है। देर रात एक बजे तक चांद पर ग्रहण लगा रहेगा। भारतीय समय के अनुसार चंद्र ग्रहण लगने का समय रात आठ बजकर पैंतालीस मिनट है। देर रात एक बजे तक चांद पर ग्रहण लगा रहेगा। चंद्र ग्रहण का परमग्रास रात बाद दस बजकर तिरपन मिनट पर होगा। इस चंद्र ग्रहण को उपछाया चंद्र ग्रहण बताया जा रहा है। यह ग्रहण तब लगता है जब सूर्य, धरती और चंद्र चांद एक साथ आ जाते हैं। इससे चंद्रमा पर पृथ्वी की छाया पड़ती है, जिसे नंगी आंखों से तब देखा जा सकता है जब 70 फीसदी तक चंद्रमा पृथ्वी से ढक गया हो। वैसे तो ग्रहण एक खगोलीय घटना होती है, लेकिन इसका ज्योतिष और धार्मिक महत्व भी है। खगोलीय घटना का असर ग्रह नक्षत्रों पर पड़ता ही है, इसलिए ग्रहण के दौरान सावधानी बरतने के जो नियम बताए गए हैं उनका पालन करना बहुत ज़रूरी है। ग्रहण के दौरान खासकर गर्भवती महिलाओं को विशेष ध्यान रखने की सलाह दी जाती है। ग्रहण काल के बाद पानी में गंगाजल मिलाकर ही स्नान करना चाहिए। याद रखें, स्नान करने के बाद अपने बालों को बिल्कुल भी खुला ना छोड़ें। ग्रहण के तुरंत बाद दातुन भी नहीं करना चाहिए। इस चंद्र ग्रहण को अफ्रीका, दक्षिण पश्चिमी यूरोप, दक्षिणी पश्चिमी एशिया, उत्तरी अमेरिका के कुछ हिस्सों में तथा दक्षिण अमेरिका, प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, अटलांटिका और अंटार्कटिका में देखा जाएगा। भारत में इस ग्रहण की दृश्यता शून्य होगी, जिसके कारण सूतक काल मान्य नहीं होगा। वैसे चंद्र ग्रहण के समय 9 घंटे पहले से ही सूतक काल प्रारंभ हो जाता है, तो भारतवासियों पर इसका प्रभाव सीमित मात्रा में ही पड़ेगा।
लेकिन ब्रह्मांड में कोई घटना हो रही हो तो उसका कम ज़्यादा असर पृथ्वी के हर हिस्से में रहने वाले मनुष्यों, प्राणियों और प्रकृति पर निश्चित रूप से पड़ता है। ज्योतिष के अनुसार इस ग्रहण का प्रभाव सभी बारह राशियों पर पड़ेगा। कुछ राशियों के लिए ये ग्रहण शुभ समय लेकर आ रहा है। छह राशियों के जातकों के लिए धन प्राप्ति के योग बन रहे हैं, लेकिन बाकी छह राशियों के लिए खास सावधानी बरतने की सलाह दी जाती है। उनके लिए ये ग्रहण पूर्णतः अशुभ रहने वाला है। दोस्तों, बता दें चंद्र ग्रहण भारत में दिखे या ना दिखे, ग्रहण का हर राशि पर प्रभाव जरूर पड़ता है। इसका प्रभाव कुछ राशि वालों के लिए नुकसानदायक तो कुछ राशि वालों के लिए बहुत फायदेमंद होगा। ग्रहण के समय चंद्रमा पर गुरु और बुध की दृष्टि से वैश्विक अर्थव्यवस्था में बेहतर बदलाव के संकेत दिखाई दे रहे हैं। इससे आर्थिक लाभ के योग बनते हैं। नौकरी व्यवसाय पर सकारात्मक प्रभाव बनता है, लेकिन कुछ राशियों के जातकों को कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। अशुभ प्रभाव में कमी लाने के लिए ग्रहण के दौरान इस मंत्र का जाप करें। मंत्र है, ओम क्षीर पुत्राय विद्महे अमृतत्वाय धीमहे तन्नो चंद्र प्रचोदयात्। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ज़रूर दबाइएगा। दोस्तों, शुरुआत करते हैं मेष राशि से। मेष राशि में दो शुभ संयोग बन रहे हैं, जिस कारण मेष राशि के जातकों को नौकरी व्यवसाय में अनपेक्षित लाभ मिलेगा। किसी नए काम की शुरुआत की है तो जबरदस्त सफलता मिलने के योग हैं। प्रगति के नए अवसर मिल सकते हैं। मान सम्मान में वृद्धि होगी। अकस्मात धन लाभ से आर्थिक पक्ष में सुधार होगा। यूं कहें तो धन की चिंता पूरी तरह से मिट जाएगी। अपार धन मिलेगा। रिश्तों में भी मिठास आएगी। इस दिन शौक मौज पर कुछ धन खर्च होगा। ग्रहण आपकी राशि से अष्टम भाव में लगने जा रहा है, इसलिए कुछ बेकार की चिंताएं भी आपको परेशान कर सकती है। मानसिक संतुलन बनाए रखें।
देश कलह से दूर रहे। कुल मिलाकर ये ग्रहण की स्थिति आपके लिए धन पद प्रतिष्ठा में खुशियों की सौगात लेकर आ रहा है। दूसरी भाग्यवान राशि है कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातकों के लिए ये ग्रहण अत्यंत शुभ फलदायी रहने वाला है। निवेश द्वारा लाभ प्राप्त होंगे। ये पुराने किए निवेश हो सकते हैं या नए भी हो सकते हैं। आसपास के समय में अचानक कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। नई जिम्मेदारियां मिल सकती है, जिससे भविष्य की चिंता मिटती नजर आएगी। मन में प्रसन्नता छाई रहेगी। आपकी आमदनी में वृद्धि होगी, साथ ही खर्चों में भी कमी आएगी। धन से मालामाल हो जाएंगे। जीवन साथी के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे। घर में खुशी का वातावरण रहेगा। परिजनों के साथ खुशियों के पल बिताएंगे। नौकरी पेशा जातकों पर वरिष्ठों की कृपा दृष्टि बनी रहेगी। इससे आपका काम और भी आसान हो जाएगा। कारोबारियों को उम्मीद के अनुसार मुनाफा मिलेगा। स्वास्थ्य के मामले में सावधानी बरतने की आवश्यकता होगी। अगली खुशकिस्मत राशि है मिथुन राशि। मिथुन राशि के लोगों को चंद्र ग्रहण का आर्थिक दृष्टि से अत्यंत शुभ फल देखने को मिलेगा। पहले की गई मेहनत का फल इस समय मिल सकता है। यूं कहें तो पुराने निवेश का ही लाभ आपको मिलता नजर आएगा। धन आगमन से जुड़े शुभ समाचार सुनने को मिलेंगे। आय के नए स्रोत मिलेंगे। जमीन जायदाद के मामलों में सफलता मिलेगी। राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े लोगों के पराक्रम में वृद्धि होगी, लेकिन नौकरी करने वाले जातकों को कार्यस्थल पर थोड़ी बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। सावधानी बरतें ताकि भाई बहन के साथ संबंधों में खराबी ना आए। अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना होगा। यात्रा करते समय और वाहन चलाते समय सावधानी रखें, नहीं तो नुकसान हो सकता है। अगली भाग्यशाली राशि है कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों के लिए ये ग्रहण काल अकस्मात धन प्राप्ति के योग लेकर आ रहा है। छोटी मोटी चिंता समस्याएं सारी दूर हो जाने वाली है। आर्थिक पक्ष बहुत ही मजबूत होगा, लेकिन अपने पांव जमीन पर ही रहने दें। धन की बचत को लेकर किए गए सभी प्रयासों में सकारात्मक परिणाम देखने को मिल सकते हैं। घर परिवार में बुजुर्गों से की किसी बात पर विवाद हो सकता है, तो वाणी पर नियंत्रण रखें।
नम्रतापूर्ण व्यवहार रखें। नए कामकाज में हाथ ना डालें। नए क्षेत्र में भाग्य आजमाना टालें। अगली भाग्यवान राशि है सिंह राशि। ये चंद्र ग्रहण सिंह राशि के जातकों की किस्मत चमकाने वाला रहेगा। इन जातकों के कई महत्वपूर्ण कार्य संपन्न हो सकते हैं। नौकरी पेशा जातकों को पदोन्नति तो कारोबारियों को व्यापार में अपार सफलता मिल सकती है। मौके का फायदा उठाने से जरा भी ना कतराएं। धन के मामले में चारों उंगलियां घी में वाली स्थिति होगी। शिक्षा के क्षेत्र में अगर आप जुड़े हैं तो विशेष लाभ के योग हैं। कार्यभार बढ़ने के कारण तनावपूर्ण स्थिति हो सकती है, लेकिन शांति से काम लें, बहस ना करें, मनमुटाव की स्थिति बन सकती है। अगली भाग्यवान राशि है मीन राशि। मीन राशि आपके आर्थिक मोर्चे पर ये दिन अच्छा है। आपका हर प्रयास सफल होगा। पैसों की चिंता से निजात मिलेगी। काम का बोझ बढ़ने के कारण दिन भर आप व्यस्त रहने वाले हैं। व्यापार व्यवसाय में ये ग्रहण शुभ फल प्रदान करेगा, लेकिन शॉर्टकट से दूर रहें। कोई भी गलत तरीका अपनाने से या झूठ से बचें। दाम्पत्य जीवन में अनुकूलता बनी रहेगी। जीवन साथी के साथ तालमेल अच्छा रहेगा। संतान खुशियां दिलाएगी। कुल मिलाकर मेहनत और सब्र का आपको मीठा फल मिलने वाला है। इस ग्रहण योग पर अब बात करते हैं मकर राशि की। मकर जातक साढ़े साती के तीसरे चरण से गुजर रहे हैं। बहुत अशुभता नहीं कह सकते, लेकिन मिला-जुला परिणाम आपको इस ग्रहण से मिलेगा। कार्यों में सफलता मिलेगी, लेकिन दुगुनी मेहनत के बाद काम का बोझ ज्यादा रहने वाला है। किसी भी काम में जल्दबाजी ना करें, धैर्य से काम लेने की जरूरत है। धन के मामले में ये समय मिला-जुला परिणाम देगा। अनावश्यक खर्चों से बचें, सोच समझकर ही खर्च करें। अपने काम में ध्यान दें, मन शांति के उपाय करें। तनाव के कारण सिर दर्द की समस्या हो सकती है। अगली राशि जिनको सावधानी बरतने की आवश्यकता है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों, आपको बता दें, थोड़ी सी मानसिक परेशानियों का सामना इस दौरान आपको करना पड़ सकता है। वाहन चलाते समय सावधानी बरतें। कहीं भी कोई निवेश करते वक्त दोबारा सोचें। घर परिवार में बुजुर्गों से वाद विवाद करने से बचें। शारीरिक गतिशीलता आपकी परेशानियां कम कर सकती है। सुस्ती और आलस्य से बचें। अगली राशि है धनु राशि।
धनु राशि के जातकों के लिए कड़े परिश्रम के अलावा सफलता संभव नहीं है। ये समय सावधानी बरतने का और सब्र करने का है। इस समय आपको उम्मीद के अनुसार परिणाम नहीं मिल रहे हैं तो निराश होने की कोई आवश्यकता नहीं है। जल्द ही चीज़ें ठीक होती जाएंगी। धन के मामले में ये समय ठीक ठाक रहेगा, लेकिन आमदनी बढ़ाने का प्रयास करना होगा। लेन देन के कार्यों को इस समय टालना ही बेहतर होगा। दान कर्म के पुण्य से बहुत सी परेशानियों से छुटकारा मिल सकता है। कहीं भी निवेश करने से बचें। अनैतिक गतिविधियों से दूर रहें, नहीं तो कोर्ट कचहरी के मामलों में फंस सकते हैं। मानसिक तनाव आपको बेहाल कर सकता है। बुजुर्गों की सेहत का ध्यान रखें। आगे बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि के जातकों, आपके जीवन में कुछ समय के लिए उथल-पुथल की स्थिति बन सकती है। आपको अपने कार्यों पर, कार्यस्थल पर ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है। नज़र हटी दुर्घटना घटी वाली स्थिति पैदा हो सकती है। घरेलू जिम्मेदारियों का बोझ कुछ ज़्यादा ही रहेगा। संतान सुख मिलेगा। आर्थिक स्थिति वैसे तो ठीक-ठाक रहेगी, लेकिन धन हानि भी संभव है। वरिष्ठों से मेलजोल बनाए रखें। असल में घरेलू जीवन और व्यावसायिक जीवन का तालमेल अच्छी तरह से बनाकर चलेंगे तो मुश्किलें कम होगी। यदि पहले से किसी बीमारी से ग्रस्त हैं तो लापरवाही ना बरतें। इलाज में किसी भी तरह की कोई कमी ना आने दें। अगली राशि है कर्क राशि। कर्क राशि के जातकों को इस समय संतान से जुड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। या तो संतान की सेहत खराब हो सकती है या फिर वो कोई ऐसा काम कर सकता है जिससे आपकी परेशानियां बढ़ सकती है। ना चाहते हुए भी कुछ मामलों में आपको पैसा खर्च करना होगा। जमा पूंजी खर्च होने से आप तनाव में आ सकते हैं। इस दौरान आमदनी अठन्नी और खर्चा रुपया वाली स्थिति अनुभव करेंगे। लेन देन के मामलों में सावधानी बरतें। सब्र का फल मीठा होता है, तो अच्छे समय की प्रतीक्षा करें। अब बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि वालों को अति उत्तेजना तुला राशि के जातकों को नुकसान पहुंचा सकती है। किसी पर भी ज़रूरत से ज़्यादा विश्वास ना करें, नहीं तो आपका फायदा उठाया जा सकता है। धन के मामले में भी सावधानी रखने की आवश्यकता है। व्यापार व्यवसाय में कमी रहेगी। अनजान व्यक्ति से कोई व्यवहार ना करें। छोटा फायदा आपको बड़ा नुकसान पहुंचा सकता है।
वाणी पर नियंत्रण रखें। घर परिवार से जुड़ी कुछ बातें आपको परेशान कर सकती है। विवादों से बचें, खर्चों में कटौती करें। सेहत शारीरिक और मानसिक रूप से अच्छी रहेगी। छोटी मोटी यात्रा के योग है, लेकिन वाहन चलाते समय सावधानी बरतें। आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों को शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाला नॉलेजेबल वीडियो आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों, हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thanks for watching my video.